Good morning student, class second, subject G.K, chapter 14, people at work. तो आपको ये अपने नोटबुक में नोट करना है और ये फिल इन the blanks बनाने हैं इसके, और इसकी फिल इन the blanks के ही तौर पर ही आपको एग्जाम में भी पूछे जाएँगे। यहाँ पर आपको कुछ पिक्चर्स दी गई हैं दोनों साइड में, और यानी कि ये आपको जो पीपल्स हम Work करते हैं, हमारे लिए Work करते हैं, उनके बारे में बताया गया है। तो I catch thieves, I am a policeman.
कितना पढ़ा दिया? यही पढ़ा दिया।
I take care of your health, I am a doctor.
अब इसका इसका
I deliver letter, I am a postman. I take care of book in the library, I am a librarian. I cut your hair, I am a barber.
ये इसका टेल कितना
I prepare food for you, I am a cook.
इसका इसका Tell काट
I make and sell spectacle, I am a optician. I sell medicine, I am a chemist. I draw pen, uh, paintings and color them, I am a painter. I repair water pipe in your uh, home, I am a plumber. Next आपका आता है we need them, हमें किसकी ज़रूरत होती है। I am a teacher, I use, teachers को किसकी ज़रूरत होती है? Pen and chalk. I am I am an electrician, तो इलेक्ट्रीशियन को किसकी ज़रूरत होती है? स्क्रू ड्राइवर की और प्लायर की। I am a gardener, तो हम गार्डनर गार्डनर को किस चीज़ की ज़रूरत होती है? uh, जो गार्डन में जो सीजर्स होती हैं। एंड uh, आपका आता है वाटरिंग can की, ठीक है, जो ये सीजर इससे ना वो कट होते हैं पेड़ पौधे, और इससे आपको इस कैन से वाटर दिया जाता है। I am a doctor, तो डॉक्टर को किस चीज़ की ज़रूरत होती है? थर्मामीटर की और स्टेथोस्कोप की। ओके, नेक्स्ट आपका आता है बेटा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट। तो यहाँ पर मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट आपको दिए गए हैं, जैसे बस हो गया, कार है, शिप है, एरोप्लेन है, ट्रक है, बाइसिकल है, तो प्लस ये ऑटो रिक्शा है।
यही तो पढ़ा ना।
तो इस तरह की आपको कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं और ये पजल की तरीके से इसको फिल करने के लिए दिया गया है। वैसे ही मैंने फिल किया हुआ है, बट ये आपको स्कूल में, में आ सकता है, बिल्कुल एग्जाम में आ सकता है, आपको पजल्स के उसमें ही आ सकता है, तो ये आपको सॉल्व करना है। Then आपका आता है part of a home. Okay, तो ये आपको फिलिंग the blanks के जैसे मैंने जो ये चीज़ें कुछ अंडरलाइंस किए हुए हैं, जैसे कि आप देख सकते हो, तो इन अंडरलाइंस लाइंस जो मैंने किए हुई है, इनका हम फिलिंग the, हमें make make a filling the blanks बनाना है।
ये तो इसे सही बना।
जैसे लॉन है, is the place where we play and spend your evening, it is full of
इससे नहीं काट के।
ग्रीनरी। ठीक है, नेक्स्ट आपका आता है डैश यानी कि garage is the place where we park our car और अदर व्हीकल। हम अपने गैराज में क्या क्या चीज़ें व्हीकल और uh, आपकी कार को पार्क करते हैं। ऐसे सेम आपका किचन का आता है, is a place where we cook food. Next आपका आता है bathroom is a place where we take bath daily. Next आपका आता है bedroom is a place where we sleep at night.
इससे ऊपर से
Balcony is a place
ऊपर से दिखा सकता है।
is a place adjoining the uh, wall to see out of the home. Of course, balcony. Uh, drawing room is a place uh, to uh, receive the guest, जो आपकी डाइनिंग रूम होता है। डाइनिंग रूम जहाँ पर आप ऑफ कोर्स ना uh, सारे अपने मील्स लेते हैं। आपका study room is a place where we do our study. Next आपका है, अभी आज ये आपको यहीं तक ही करना है, 21 पेज तक आपको ये कंप्लीट करना है, पार्ट्स ऑफ अ होम। तो जो जो आपको बताया गया है कि कौन कौन से आपको बाइंडर में करने हैं और किस तरीके से करने हैं, तो आपको उस तरीके से ही बनाने हैं बेटा। Okay, I hope so do you understand. Thank you.